U P S C परीक्षा बीट करना मतलब एक बड़ी उपलब्धि हासिल करना माना जाता है। इस बार भी जो नतीजे आए उनमें भी कई ऐसे लोग इस बार परीक्षा सफल कर रहे हैं जिन्होंने जिनके संघर्ष बहुत ज़्यादा रहे हैं, जिनकी पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। इन्हीं में से एक नाम है नवादा के आलोक रंजन का। एक बेटे ने अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए ऐसी जिद की कि पंद्रह साल तक घर ही वापस नहीं गए। पिता से वादा किया था लौटूंगा तभी जब परीक्षा पास कर लूंगा। आलोक रंजन नवादा के रहने वाले हैं और U P S C की परीक्षा में आलोक ने तीन सौ छियालीसवां स्थान हासिल किया है और जिले का नाम भी रोशन किया है। ये सफलता उन्हें सातवीं बार में मिली है, जिसके बाद से उनके परिजनों में खुशी की लहर दौड़ गई। बेटे की सफलता में घर परिवार में मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं, वहीं उनके घर पर बधाई देने वालों का भी तांता लग गया। माँ इस मौके पर भावुक हैं और आंखों में खुशी के आंसू हैं। आलोक रंजन रोह प्रखंड के गोड़ियारी गांव के रहने वाले हैं। माता सुशीला देवी, पिता नरेश प्रसाद यादव दोनों ही सरकारी शिक्षक हैं। इस मौके पर उनके पिता नरेश यादव का कहना है कि आखिरकार बेटे की मेहनत रंग लाई। उन्होंने कहा कि अपने बेटे को ज़मीन बेच बेच कर इस मुकाम तक पहुंचाया है। आज आलोक की सफलता से पूरे परिवार का सीना गर्व से चौड़ा हो गया। उन्होंने कहा कि वह बचपन से मेधावी था। उसकी प्रारंभिक शिक्षा गांव से ही शुरू हुई थी। दो हज़ार सात में मैट्रिक नवादा के जीवनदीप पब्लिक स्कूल से की। उसके बाद वो कोटा चला गया, जहां से इंटरमीडिएट की पढ़ाई की और उसके बाद इंद्रप्रस्थ दिल्ली विश्वविद्यालय से स्नातक और फिर ट्रिपल ई इंजीनियरिंग। इसके बाद दो हज़ार पंद्रह में यू पी एस सी की तैयारी शुरू की और कड़ी मेहनत के बाद सातवें प्रयास में आलोक ने ये सफलता हासिल की और तीन सौ छियालीसवां स्थान लाकर पूरे नवादा का नाम रोशन किया। पिता ने भावुक होकर बताया कि मेरा बेटा पंद्रह साल तक घर नहीं आया है। उसकी जिद थी कि जब तक यू पी एस सी में सफलता नहीं मिलेगी तब तक मुंह नहीं दिखाएंगे। आज बेटे ने हम लोगों का सपना साकार कर दिया। इस खबर में इतना ही, इस वीडियो में इतना ही। यू पी एस सी के जो भी लोग सफल हुए हैं उन सभी को NewsroomPost की तरफ से शुभकामनाएं। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। नमस्कार।